Good morning dear students. Dear students, आज हम करेंगे शब्द चैप्टर नंबर नाइन साखिया से वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं पहले शब्द के अंदर मौको कहाँ ढूंढे से, जिसके अंदर कवि ने भगवान के बारे में बताया। कवि व कविता का नाम आप लोग बताएँगे। कवि का नाम क्या है? कबीरदास जी। और कविता का नाम क्या है इसमें? शब्द यानी कि पद। प्रस्तुत कविता की व्याख्या व्याख्या के लिए आप वीडियो को देख सकते हैं, आप वीडियो में से करेंगे। हमारे पास थर्ड क्वेश्चन आता है, प्रस्तुत पद का भाव सौंदर्य बताइए। तो भावार्थ है, कवि ने ईश्वर प्राप्ति के लिए बाह्य दिखावे, तीर्थ, व्रत, उपवास आदि साधनों की अपेक्षा सच्चे मन से भक्ति करने की प्रेरणा दी है, क्योंकि ईश्वर तो हर प्राणी की सांस सांस में विद्यमान है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, प्रस्तुत पद में निहित काव्य सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य, सराहना सौंदर्य को स्पष्ट कीजिए। ईश्वर की सर्वव्यापकता का उल्लेख किया गया, यानी कि ईश्वर जो है वो प्रत्येक जगह पर है, हर जगह है, वो सर्व का मतलब सभी जगह पर व्यापक है, मीन्स है, फैला हुआ है। संपूर्ण पद में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग है। स्वर मैत्री के कारण भाषा लय युक्त हो गई है। भाषा अत्यंत सरल, सहज एवं भावानुकूल है। शब्द चयन विषयानुकूल है। अगला क्वेश्चन देखिए, कबीरदास भगवान कहाँ कहाँ नहीं है। कबीरदास के अनुसार भगवान केवल मंदिर, मस्जिद, क्रियाक्रम, योग या विराग अर्थात बाह्य स्थलों पर नहीं मिलता। कबीरदास ने ईश्वर को कहाँ कहाँ खोजने का उपदेश दिया है। कबीरदास ने बताया है कि प्रत्येक प्राणी के हृदय में समाया हुआ है वह, इसीलिए ईश्वर हमें अपने हृदय में ही खोजना चाहिए। अब सेकंड शब्द के क्वेश्चन आंसर देखना। सेकंड शब्द में भी वही क्वेश्चन बनता है। पहला, कवि व कविता का नाम, जैसा कि अब आप लोगों ने देखा है, कवि का नाम क्या होगा इसमें? कबीरदास। कविता का नाम आप लोगों को पता है। पद नंबर टू, प्रस्तुत पद्यांश पद का संदर्भ स्पष्ट कीजिए, यानी कि इसका संदर्भ का मतलब क्या है, कि इसका जो भावार्थ है वो क्या कहना चाहते हैं। प्रस्तुत पद में कवि ने स्पष्ट किया है कि अज्ञान ही सांसारिक मोह माया के बंधनों का मुख्य कारण है। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात साधक माया बंधनों से मुक्त हो जाते हैं। अब इसमें देखिए, अब आपके पास क्या क्वेश्चन आता है। इसमें क्वेश्चन आता है फोर थर्ड, भाव सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। काव्य सौंदर्य की जगह क्या था? भाव सौंदर्य स्पष्ट करें। अब इसमें देखो बेटा, इसमें क्या कहते हैं, थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर है, भ्रम की टाटी कब और क्यों टूट जाती है। काव्य सौंदर्य भी इसमें आपको बताना है, शिल्प सौंदर्य भी आपको इसमें बताना है।
काव्य सौंदर्य भी आप इसमें बताएँगे, शिल्प सौंदर्य भी बताएँगे। काव्य सौंदर्य में सेकंड सेकंड पद में काव्य सौंदर्य क्या है? सेकंड पद में काव्य सौंदर्य है, कवि ने आंधी के रूपक के माध्यम से ज्ञान के महत्व पर प्रकाश डाला है। अगला है, समूचे पद में रूपक एवं अनुप्रास अलंकारों का प्रयोग किया गया है। थर्ड इसमें है, भाषा सहज, सरल व भावानुकूल है। फोर्थ इसमें है, शब्द चयन विषय के अनुरूप है। अब इसमें देखिए फिफ्थ क्वेश्चन पूछते प्रस्तुत का भाव सौंदर्य बताना, भावार्थ बताना आपको। प्रस्तुत पद में कवि ने ज्ञान के महत्व को उजागर किया है। ज्ञान की प्राप्ति ही मानव मन के सभी दुविधाएँ और भ्रम को दूर कर सकते हैं। मोहमाया की वास्तविकता स्पष्ट हो जाने पर साधक उसको त्याग कर प्रभु भक्ति में लीन हो जाते हैं। उस स्थिति में सुख, उसे सुख व आनंद की अनुभूति होती है। कबीरदास जी कहते हैं कि भ्रम की टाटी कब और क्यों टूटती है? जब व्यक्ति भ्रम यानी कि कैसा भ्रम? तेरा, मेरा, उसका, पराया, संसारिक मोहमाया का भ्रम तो टूटता है तो क्या होता है इसमें देखिए क्या कहते हैं। प्रस्तुत पद में कवि ने ज्ञान के महत्व को उजागर किया है। ज्ञान की आंधी आने पर मानव में व्याप्त भ्रम की टाटी टूट जाती है, यानी ज्ञान रूपी आंधी आती है तब उसका भ्रम जो है व्यक्ति का दूर हो जाता है। ज्ञान प्राप्त होने पर कौन से भाव नष्ट हो जाते हैं? सेवेंथ क्वेश्चन है, ज्ञान प्राप्त होने पर मोह और द्विधा के भाव नष्ट हो जाते आया था ना दोस्तम दो थूनी द्वे थूनी। जब व्यक्ति को ज्ञान प्राप्त होता है तो व्यक्ति क्या करता है? मोह और द्विधा के भावों को दूर, भावों को भूल जाता है। तो इसी प्रकार बेटे इसके अंदर हमारे पास क्वेश्चन फिर आता है कि मनुष्य ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता है। कवि के अनुसार मनुष्य ईश्वर को देवालय यानी कि मंदिर, मस्जिद, काबा, कैलाश पर्वत, क्रियाक्रम, योग और वैराग्य में ढूंढता फिरता है। कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किन किन प्रचलित विश्वासों का खंडन किया है? कबीर ने ईश्वर प्राप्ति में अनेक प्रचलित विश्वासों का खंडन किया। उनके अनुसार ईश्वर मंदिर, मस्जिदों में पर्याप्त नहीं हो सकता, प्राप्त नहीं हो सकता। वह काबे और कैलाश जैसे तीर्थ स्थान पर नहीं हो सकता। यहाँ तक कि योग साधना संन्यास से भी उसे प्राप्त नहीं किया जा सकता। वह कर्म कांड के द्वारा ही प्राप्त नहीं हो सकता। ये सब क्या कहते हैं कबीरदास जी कि ये सभी दिखावे हैं। इसमें ईश्वर को ढूंढना ढूंढना व्यर्थ बताया है। कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों की श्वास क्यों कहा है? कबीर का मत है कि ईश्वर घट घट यानी कि जगह जगह प्रत्येक सांस सांस में हर जगह समाया हुआ है, इसीलिए वह प्रत्येक प्राणी की सांस सांस में समाया हुआ है। वह प्रत्येक प्राणी के हृदय में ही विद्यमान होता है। अगला प्रश्न है, कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार ज्ञान के आगमन की तुलना सामान्य हवा से न करके आंधी से क्यों की गई है? कबीर की दृष्टि में ज्ञान का आगमन और आंधी की प्रवृत्ति एक समान है, यानी कि दोनों, चाहे ज्ञान हो चाहे आंधी हो, उन दोनों को क्या मानते हैं कबीरदास जी? एक ही मानते हैं। अब इसमें देखिए क्या कहते हैं, इसीलिए उन्होंने ज्ञान के आवागमन की तुलना आंधी से की है। जिस प्रकार आंधी के आने से पृथ्वी पर पड़ी व्यर्थ वस्तुएं उड़ जाती हैं और पृथ्वी स्वच्छ हो जाती है, उसी प्रकार उसी प्रकार ज्ञान के आवागमन से मनुष्य के मन में व्याप्त भ्रम और दुविधाएं नष्ट हो जाती हैं और उनके स्थान पर ईश्वर की भक्ति उत्पन्न होती है। इसीलिए कबीरदास ने ज्ञान के आवागमन की तुलना हवा की अपेक्षा आंधी से की है। अब इसमें भाव स्पष्ट कीजिए। देखिए भाव स्पष्ट हित चित्त की द्वैत होने गिरानी मोह बलिंडा टूटा। इसमें आपको बताया हुआ था बार बार सभी बच्चों को पता, जिस बच्चे को व्याख्या क्लियर है वो इस बच्चे, वो इसको इजीली कर सकता है। आंधी पीछे जो जल बूटा प्रेम हरिजन बीना, इन दोनों क्वेश्चनों की व्याख्या आप खुद अपने आप से करके लाएंगे, भाव अपने आप बताएंगे। आज का आपका होमवर्क यही है कि भाव स्पष्ट करने हैं आपको दोनों को, आपकी नोटबुक में मुझे इन दोनों क्वेश्चन के आंसर मिलने चाहिए। Thank you, have a nice day.